हे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। मैं हूं digital marketing expert, motivational speaker, founder of voxmediasolutions.com। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं एक बहुत ही शानदार और मजेदार टॉपिक के बारे में। दोस्तों आज का मेरा टॉपिक है कि आप घर बैठे बिना किसी कोडिंग नॉलेज के आप घर बैठे एक एंड्रॉइड गेम कैसे बना सकते हैं। अगर आप दोस्तों एक स्टूडेंट है, आप एक हाउसवाइफ है, आप एक जॉब पर्सन है और दोस्तों आप घर बैठे अपने लिए एक एंड्रॉइड गेम बनाना चाहते हैं और उस गेम को दोस्तों प्ले स्टोर पर अपलोड करके आप घर बैठे पैसा कमाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आप बिना किसी कोडिंग नॉलेज के किस प्लेटफॉर्म की मदद से एक एंड्रॉइड गेम बना सकते हैं, उस गेम को आप डाउनलोड कर सकते हैं, आप उसको दोस्तों प्ले स्टोर पे अपलोड कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात दोस्तों आप उस गेम को दोस्तों मोनेटाइज करके घर बैठे दोस्तों आप अच्छा खासा पैसा भी कमा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी सीखना चाहते हैं कि बिना किसी कोडिंग के आप अपने लिए दोस्तों एक एंड्रॉइड गेम कैसे बना सकते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आपको ऐसी वीडियोस लगातार देखने हैं, अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है, मोटिवेशनल वीडियो देखने हैं या बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस लगातार देखने हैं, तो चैनल अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे जो आपको रेड बटन का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर लीजिएगा और साथ ही साथ दोस्तों जो आपको बेल आइकन का बटन दिख रहा है उस पर भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और दोस्तों आप मेरे साथ मिलकर ऐसे डिजिटल मार्केटिंग सीखते रहे, मोटिवेशनल वीडियो देखते रहे और अपने बिजनेस को ग्रो करते रहे।
दोस्तों फ्री एंड्रॉइड गेम बनाने के लिए सबसे पहले आपको गूगल में विजिट करना है और गूगल में विजिट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है क्विक ऐप निंजा और उसके बाद दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। सर्च बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कि गूगल के अंदर आपके सामने बहुत सारे रिजल्ट्स आ रहे हैं और यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं सबसे पहला जो ऑफिशियल रिजल्ट आ रहा है वो है आपके सामने quickappninja.com का। और यहाँ पे आप दोस्तों पढ़ सकते हैं quick app ninja create Android game without any coding. आप बिना किसी कोडिंग की मदद से दोस्तों इस वेबसाइट की मदद से आप अपने लिए एक एंड्रॉइड गेम क्रिएट कर सकते हैं और जो गेम आप दोस्तों क्रिएट करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं बिना किसी कोडिंग के। और एक और चीज़ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे बेस्ट जो चीज़ आप यहाँ पे देखने को मिलेगी आपको वो ये है कि आप यहाँ पे जो एंड्रॉइड गेम बनाएंगे ना उसको आप मोनेटाइज कर सकते हैं, एड्स लगा सकते हैं अपने एंड्रॉइड गेम पे और उसकी मदद से दोस्तों आप पैसे भी कमा सकते हैं। तो अब दोस्तों अगर आपको एक एंड्रॉइड गेम यहाँ पे फ्री में बनाना है तो अब आपको क्या करना दोस्तों, इस वाली Official website के लिंक पे आपको क्लिक कर देना। लिंक पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं quickappninja.com का जो Official website है वो आपके सामने खुल गया है और यहाँ पे दोस्तों आप पढ़ भी सकते हैं want to make money creating Android game. और अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी और आपको यहाँ पे पढ़नी है तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। देखिए easily without any coding knowledge आप यहाँ पे एक अपना एंड्रॉइड गेम क्रिएट कर सकते हैं और आप पैसे भी कमा सकते हैं एड्स लगा के। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं स्टार्ट now का बटन आपको दिख रहा है जिस पे क्लिक करके आप अपना Android game step by step यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों गेम बनाने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। देखिए दोस्तों किसी भी वेबसाइट की मदद से अगर आप कोई भी चीज़ क्रिएट कर रहे हैं तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसके बारे में आप नॉलेज ले लीजिए कि ये वाली जो एंड्रॉयड की प्रोसेस है वो कैसे काम करेगी और कौन कौन से टूल्स एंड फ्यूचर्स आपको अपने एंड्रॉयड गेम में डालने को मिलेंगे और ये एकदम फ्री है कि नहीं, वो सारी की सारी चीज़ें आप यहाँ पे इस वेबसाइट की मदद से सारी की सारी इन्फॉर्मेशन पहले पढ़ लीजिए। उसी के बाद दोस्तों आप अपना एंड्रॉयड गेम यहाँ पे बनाइए ताकि इजीली दोस्तों आप अपने एंड्रॉयड गेम को डेवलप कर सकें। एक और चीज़ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ नॉलेज और इन्फॉर्मेशन के लिए है। हम किसी भी वेबसाइट को आपको रिकमेंड नहीं करते, हमारी तरफ से सिर्फ और सिर्फ नॉलेज के लिए वीडियो दिए जाते हैं। तो अगर दोस्तों अब आपको एक फ्री ऐप क्रिएट करना है तो वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को अंत तक जरूर देखना। मैं आपको बता देता हूं कि आप अपना एक एंड्रॉयड गेम यहाँ पे फ्री में कैसे क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों एंड्रॉयड गेम क्रिएट करने के लिए अब आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, आपको यहाँ पे एक रजिस्टर करना है, आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। मैंने अपना अकाउंट ऑलरेडी यहाँ पे क्रिएट कर रखा है, तो आप भी अपना अकाउंट यहाँ पे दोस्तों क्रिएट कर लीजिए। आप रजिस्टर कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए स्टार्ट now पे आपको क्लिक करना है। स्टार्ट now पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे सीधा अपने गूगल अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं। मैं अपने गूगल अकाउंट से दोस्तों यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ, आप भी कर लीजिए। तो अभी आप दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने अपना अकाउंट यहाँ पे लॉगिन कर लिया है और ये मेरा डैशबोर्ड मेरे सामने खुल गया है। अगर आपने भी दोस्तों अपना अकाउंट लॉगिन कर लिया होगा तो इस प्रकार से आपके सामने आपका डैशबोर्ड खुल गया होगा। और यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं क्रिएट न्यू गेम का ऑप्शन भी हमें मिल रहा है, जिसकी मदद से हम क्लिक करके अपना game step by step create करेंगे। तो अब मैं दोस्तों अपना game step by step create कर लेता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ क्रिएट न्यू गेम वाले ऑप्शन पे, तो आप भी क्लिक कर लीजिए। क्रिएट न्यू गेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा और यहाँ पे आपसे बोला जाएगा कि आप अपना गेम टाइप सेलेक्ट करिए कि किस प्रकार का गेम आपको क्रिएट करना है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले कुछ टाइप्स आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें 3 ऊपर दिखाई दे रहे हैं और एक नीचे भी आपको टाइप दिखाई दे रहा है। इन चारों टेम्पलेट्स का यूज करके आप अपने लिए एक फ्री गेम क्रिएट कर सकते हैं। बहुत आसान है, ज़्यादा माथाफोड़ी आपको यहाँ पे नहीं करनी पड़ेगी। कुछ ही मिनट्स में मैं आपको अपना गेम क्रिएट करके बता दूंगा। तो आप इस वीडियो को स्किप मत करिए, स्टेप बाय स्टेप पूरा सीखिए। तो अब दोस्तों हम एक टेम्पलेट यूज़ कर लेते हैं। मैं सबसे पहले ये वाला ही टेम्पलेट यूज़ कर लेता हूं, जिसकी मदद से मैं आपको एक गेम क्रिएट करके दिखा देता हूं। तो देखिए दोस्तों अगर इस प्रकार का गेम आपको क्रिएट करना है तो अब आपको क्या करना है, यूज this template वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यूज this template वाले ऑप्शन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे अब आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा और यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपके सामने दिखाई दे रही है और ये आपका प्रीव्यू है एप्लीकेशन का, गेम का, कि किस प्रकार का आपका गेम दिखेगा। और यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको कुछ स्टेप्स भी मिल रहे हैं, जिनके अंदर सबसे पहले आपको डिज़ाइन करना है, उसके बाद आपको कंटेंट अपलोड करना है, फिर आपको साउंड लगाना है, फिर आपको आइकॉन लगाना है, फिर आपको सेटिंग्स कंप्लीट करनी है और मोनेटाइजेशन करके आप अपने एंड्रॉयड गेम को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, लोगों को इंस्टॉल भी करवा सकते हैं। तो आपका डिज़ाइन अभी सबसे पहले कंप्लीट हो गया है। डिज़ाइन आपने चूज़ कर लिया कि किस प्रकार का आपको अपना गेम बनाना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे क्या करना है, कंटेंट अपलोड करना है। कंटेंट अपलोड क्या करना है आपको, देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे पिक्चर्स फोटोज़ वगैरह कुछ अपलोड करनी है जिसके अंदर आप लोगों से पूछेंगे कि ये कौन है। आप उनका नाम पूछ सकते हैं, आप उनके बारे में इंफॉर्मेशन पूछ सकते हैं, कुछ भी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं। तो देखिए कंटेंट आप कैसे अपलोड करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ इमेजेस अपलोड करनी है और जिनका साइज दोस्तों 600 × 600 पिक्सल में होना चाहिए। इस चीज़ का ध्यान रखना क्योंकि कोई भी पिक्चर जो आप अपलोड करेंगे वो बिगड़नी नहीं चाहिए। अगर आप इसके बारे में और चीज़ें देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से इनके वीडियो ट्यूटोरियल्स भी देख सकते हैं जिसके बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो अब मैं आपको कुछ पिक्चर्स यहाँ पे डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। देखिए ब्राउजर पे आपको क्लिक करना है और ब्राउजर पे क्लिक करके दोस्तों आपके लैपटॉप पीसी में जो भी इमेजेस है उनमें से आप कुछ इमेजेस यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। जैसे मेरे पास यहाँ पे कुछ इमेजेस पड़ी है वो मैं अपलोड करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों मेरा यहाँ पे खुद का इमेज ही पड़ा है तो मैं यहाँ पे अपनी इमेज ही अपलोड कर लेता हूँ और मैंने अपनी इमेज पर क्लिक किया तो मेरी इमेज यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। ये देखिए इस प्रकार से मेरी इमेज यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। अगर आप इस इमेज को चेंज करना चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। और अब इसके बारे में दोस्तों आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन देनी है। जैसे लेवल फर्स्ट को आप कंप्लीट करेंगे तो सबसे पहले आप सवाल पूछेंगे कि ये कौन है, तो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं who is this. इस प्रकार से आपको यहाँ पे सवाल डालना है और आपको जो जवाब मिलना चाहिए वो जवाब आप यहाँ पे ऑलरेडी डालेंगे कि इसका नाम क्या है। तो मेरा नाम क्या है दोस्तों, राहुल मीना नाम है मेरा, तो मैं यहाँ पे राहुल मीना डाल देता हूँ। जो भी पर्सन आपके गेम को इस्तेमाल करेगा वो राहुल मीना अगर डाल देगा तो उसका आंसर सही हो जाएगा। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं अब मैंने डाला तो मुझे ऑप्शन मिल रहा है congratulation you have create your very first game level. मैंने जो फर्स्ट लेवल है गेम का वो मैंने पूरा कर लिया है और अभी 3 लेवल्स और मेरे को पूरे करने हैं। तो अब आप स्टेप बाय स्टेप उन 3 लेवल्स को भी पूरा कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे गॉट it वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और दूसरा लेवल आपको मिल गया तो दूसरा लेवल भी आप पूरा कर लीजिए। ऐसे ही कर करके दोस्तों आप पूरे 3 लेवल्स पूरे कर लीजिए। तो अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने चारों के चारों जो लेवल्स हैं वो कंप्लीट कर लिए हैं और मेरे सामने एक मैसेज आ रहा है कॉन्ग्रेचुलेशन का कि आपने पूरे के पूरे 4 लेवल्स कंप्लीट कर लिए हैं। और अब आप दोस्तों अगर आप चाहें तो 2 ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल रहे हैं कि आप और लेवल्स भी कंप्लीट कर सकते हैं जिससे आपका जो एप्लीकेशन है वो आपका जो गेम है वो और भी बड़ा हो जाएगा। और अगर आप चाहें तो सीधा अपना गेम को यहाँ से जनरेट भी कर सकते हैं। मैं अपने गेम को जो है 4 लेवल्स में ही कंप्लीट कर लेता हूँ और मैं अपने जो गेम है उसको मैं जनरेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जनरेट गेम वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने एक और मैसेज आ गया जिसके अंदर आपके सामने डन का ऑप्शन आ रहा है। और यहाँ पे दोस्तों आप इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं कि अगले 15 मिनट में जो आपका गेम है वो जनरेट हो जाएगा। और एक और ऑप्शन दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि आप यहाँ से सीधा अपने एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पे भी अपलोड कर सकते हैं। अगर आपको करना है तो ठीक है, अदरवाइज आप यहाँ पे। तो दोस्तों मैंने not now वाले ऑप्शन पे क्लिक किया और not now वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ प्रोसेस यहाँ पे चल रहा है जिसके अंदर दोस्तों आपका जो एंड्रॉइड गेम है वो डेवलप किया जा रहा है। और आपको एक टाइम मिला था कि 15 मिनट में आपका एंड्रॉइड गेम डेवलप हो जाएगा। तो कुछ टाइम दोस्तों अब आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। जैसे ही आपका एंड्रॉइड गेम आप यहाँ पे जो आपका बन के रेडी हो जाएगा आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अभी आप दोस्तों देख सकते हैं जो प्रोसेस था 15 मिनट का वो अभी कंप्लीट हो गया है। और यहाँ पे जो मेरा गेम है दोस्तों वो क्रिएट हो गया है। अब मुझे इस गेम को जनरेट करना है और उसके बाद अगर आप चाहें तो इसको प्ले स्टोर पे आप अपलोड कर सकते हैं और एडमो का अगर आपको अप्रूवल मिलता है तो आप एड्स लगा सकते हैं अपने गेम पे और उसके बाद दोस्तों आप घर बैठे पैसा कमा सकते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए ये वाला एप्लीकेशन आपने बनाया था और आप इसको देख सकते हैं कि इसके जो डिटेल्स हैं बाकी ये वर्जन कौन सा है ये वाला आप देख सकते हैं। यहाँ पे बाउंस रेट कौन कितनी है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंगेजमेंट, न्यू यूजर्स आपको कितने मिल रहे हैं यहाँ पे और कितने डाउनलोड्स आपके हुए हैं और एडमो का कितना रेवेन्यू आपको यहाँ पे मिल रहा है, वो सारी की सारी रिपोर्ट्स भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब आप दोस्तों इस ऐप को कैसे डाउनलोड करेंगे और कैसे इंस्टॉल करेंगे वो भी देखो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों आपने जो एप्लीकेशन बनाया उसको डाउनलोड करने का सिंपली ऑप्शन देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, डाउनलोड करने का ऑप्शन बटन आपको दिख रहा है। तो अगर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके टेस्ट करना चाहते हैं अपने मोबाइल में तो आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे डाउनलोड बटन पे प्रेस करेंगे, यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कि जो आपका मोबाइल एप्लीकेशन है, जो गेम आपने क्रिएट किया है वो अब दोस्तों आपको यहाँ पे डाउनलोड होने लग गया है। और मैं इसको वैसे पॉज कर देता हूँ क्योंकि मैं इस गेम को ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ और मैं इसको एक बार प्ले करके भी देख चुका हूँ, ये गेम रियल में वर्क कर रहा है। अगर आप भी दोस्तों अपने लिए कोई गेम बना रहे हैं तो ये गेम आपका 100% वर्क करेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप फ्री में अपने लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन यानी कि एक फ्री में गेम बना सकते हैं और उसका इस्तेमाल आप चाहे तो खुद भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो उसके की मदद से दोस्तों घर बैठे पैसा भी बना सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपने स्टेप बाय स्टेप दोस्तों ये भी सीख लिया होगा कि बिना किसी कोडिंग नॉलेज के आप अपने लिए दोस्तों एक फ्री में एंड्रॉइड गेम कैसे बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल जवाब है तो आप मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों आपको किस टॉपिक पे चाहिए आप दोस्तों वो भी मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। एक और चीज दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियोस नॉलेजेबल है, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो वीडियोस को लाइक करना मत भूलना और साथ ही साथ दोस्तों जो मेरे वीडियोस हैं उनको आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर कर देना। एक और चीज दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट है, आप एक एंटरप्रेन्योर है, हाउसवाइफ है और दोस्तों आप अपना डिजिटल मार्केटिंग में करियर बनाना चाहते हैं, आप डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं या फिर डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज लेना चाहते हैं तो आप मेरे साथ मिलके, मेरी कंपनी के साथ मिलके दोस्तों वर्क कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो दोस्तों आप इस नंबर पर कॉन्टेक्ट करके आप डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स भी कर सकते हैं और चाहे तो दोस्तों हमारे साथ मिलके आप डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज ले सकते हैं और अगर आपका कोई बिजनेस है तो आप उसको ग्रो और एक्सपेंड कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस दोस्तों इतना ही। दोस्तों वीडियोस लगातार देखने के लिए और चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूं दोस्तों आपको एक नए वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।